नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कृतिका। आप देख रहे हैं NEWSONE11। बॉलीवुड के सुपरस्टार रह चुके SUSHANT SINGH राजपूत की अस्थियां आज PATNA के गंगा नदी में विसर्जित की गई। उनके पिता के के सिंह और बहनों ने अस्थियां विसर्जित की। SUSHANT SINGH राजपूत का पूरा परिवार आज दोपहर PATNA के गंगा घाट पर पहुंचा, जहां वैदिक मंत्रोच्चारण के साथ अस्थियों को प्रवाहित किया गया। इस दौरान PATNA पुलिस ने SUSHANT SINGH राजपूत के परिवार के लिए एहतियातन के तौर पर सुरक्षा की पूरी व्यवस्था की। सुशांत के फैंस भी अस्थियों के विसर्जित किए जाने की जानकारी मिलते ही घाट पर पहुंचने में लग गए। मिली जानकारी के अनुसार SUSHANT SINGH राजपूत का श्राद्ध कार्यक्रम भी PATNA में किया जाएगा। उनकी बहन श्वेता सिंह अमेरिका से PATNA श्राद्ध क्रम कार्यक्रम में भाग लेने के लिए अगले कुछ दिनों में आने वाली हैं। SUSHANT SINGH राजपूत की मौत की खबर से देश भर में उनके फैंस सदमे में हैं और उनकी मौत की जांच की मांग की जा रही है। PATNA में भी युवा सड़कों पर उतरे और विरोध प्रदर्शन कर जांच की मांग की। वहीं पप्पू यादव और चिराग पासवान ने सुशांत की मौत पे सीबीआई की मांग की है। बिहार के मुजफ्फरपुर कोर्ट में फिल्मी हस्तियों के खिलाफ परिवाद दायर किया गया है। इनमें सलमान खान, आदित्य चोपड़ा, करण जौहर, साजिद नाडियाडवाला, संजय लीला भंसाली और एकता कपूर सहित आठ के खिलाफ परिवाद दायर किया गया है। इनके ऊपर धारा 306, 109, 504 और 506 के तहत परिवाद दायर किया गया है। इन स्टार्स पर आरोप लगाया गया है कि षड्यंत्र के तहत SUSHANT SINGH राजपूत को बिहारी होने के कारण बायकॉट किया गया है। आपको बता दें कि बॉलीवुड एक्टर SUSHANT SINGH राजपूत ने 14 जून को मुंबई के बांद्रा स्थित फ्लैट में आत्महत्या कर ली थी। SUSHANT SINGH राजपूत की मौत से बॉलीवुड से लेकर पूरे देश को हिलाकर रख दिया है। महज 34 साल की उम्र में सफलता की ऊंचाइयों तक पहुंच चुके SUSHANT SINGH राजपूत का अंतिम संस्कार 15 जून को मुंबई में किया गया था। उनके पिता के के सिंह ने मुखाग्नि भी दी थी। SUSHANT SINGH के परिवार से जुड़े लोगों ने बताया कि उनका श्राद्धक्रम PATNA से ही होगा। हालांकि ऐसी भी संभावना जताई जा रही है कि गांव पूर्णिया से भी उनका श्राद्धक्रम हो सकता है। उनकी मौत के बाद पूरे देश न जहां शोक की लहर है, वहीं उनको न्याय दिलाने की मांग तेजी से उठ रही है। बिहार में उनके फैंस के अलावा अब राजनीतिक दलों के नेता भी न्याय की मांग कर रहे हैं। इसी कड़ी में लोजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान ने भी सीएम नीतीश कुमार को पत्र लिखकर कार्रवाई और न्याय की मांग की है। PATNA के सड़कों पर युवा सुशांत को न्याय दिलाने की मांग कर रहे हैं। वहीं उनके न्याय दिलाने के लिए सोशल मीडिया पर भी लगातार मुहिम चलाई जा रही है। अन्य खबरें और तमाम जानकारियों के लिए देखते रहें NEWSONE11।
BIHAR और JHARKHAND की तमाम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।